बुद्धवार 1 एपरिल 2020 केरान सेक्टर कुपवाड़ा जिला उत्तर कश्मीर भारी बरफबारी ने भारती जिना को अपने शिविर के अंदर रहने पर मचबूर कर दिया था लेकिन उड़ते ड्रोन नियंदरन रूप से लाइन ओफ कंट्रोल पर निगरानी रखते हुए उस इलाके की फोटो लगातार कमांड सेंटर को भेज रहे थे रुको जरा इसे जूम करो ये डॉट देख रहे हो लगता है शुरू हो रहा है कौडिनेट निकालो सर जूमागुन के केरन सेक्टर में घुसबेट या हलचल नजर आ रही है कमांडिंग अधिकारी ने बिना हिच के चाहट आदेश दिया आड जाड रेजिमेंट तैयार करो हमें खत्रे को तुरंद विफल करना होगा उसी दोपहर लाइन ओफ कंट्रोल से कुछ दूर जाट पल्टन ने बर्फ में कमस कम चार से छे जोड़ी पैरों के निशान पाए और फुट्परिंट का पीछा करने लगे इस बर्फ बारी में वो जादा दूर नहीं जा सके होंगे सब ही सतरक रही है दूर पहाड़ी पर पेड़ों के बीच में उन्होंने पांच लोगों को भारी उपकरन ले जाते हुए देखा मिल गए दोपहर के करीब एक बजे मुखतसर गोली बारी शुरू हुई फिर वो पांच घुस बैठिये अपने भार को हलका करने के लिए गोला बारूत से भरे बैग वहीं छोड़ कर पहाड की ढलान उतर कर गहरी घाटी में कहीं खो गए आतंक वादियों का जल्द ही शोधन किया गया उतर में लाइन ओफ कंट्रोल और दक्षिन में शम्शा बरी चोटी के बीच सीमेत पावा, कुमकाडी, जुरहुमा, सफवली, बटकोरा और है हमा के गावों पर घेरा बंदी लगवा दी गई दू अपरेल गुरुवार की भोर एक तालेस और सतावन राश्टरी राइफल्स के सैनेक आपरेशन में शामिल हुए दू पहर साड़े-चार बजे एक बार फेर आतंगवादी नजर आए और गोली बारी चली जिसने भी गोली से जवाब देने के बाद चटान से कूट कर कहीं बरफीली वादियों में गायब हो गए दो दिनों तक और पीछा जारी रहा दो बार और गोली बारीया हुई लेकिन वो पकड में नहीं आये मगर हाँ अब आतंगवादी कुपवाड़ा के घने जुरहमा जंगल के एक हिस्से में सिमेट कर दिये गए थे जुमा गुंड गाउं से ज्यादा दूर नहीं वहाँ से बाहर निकलने के लिए शनिवार चार एप्रेल देर रात चौथा पेराश्टूट रेजिमेंट चार पेरा एसेश बटालियन के दो पल्टन खास आयोजन किये गए ये विशेश बलो का वो हिस्सा है जो उरी हमले के बाद सीमा पार सर्जिकल स्ट्राइक कर चुके थे अब ध्रूफ हेलिकॉप्टर द्वारा नस्दी की बटालेन मुप्टाले के लिए तेनात हुए जहां से वो रंग दूरी, गुगल दरा और जूमा गुंड के तीन बेहक शेत्र पर नज़र रख सके इस उपरेशन का लक्ष ये था कि वो उचाईयों का लाब उठाते हुए आतनक वादियों को कोई नुकड में भसा दे क्वार्ट कॉप्टर ड्रोन के सारे के साथ पाज खास पेराशूटर दस हजार फूट की उचाई पर एर ड्रॉप किये गए सुबेदार संजीव कुमार दस्ते के नेतरतों में थे उनके पैरों के निशान का पीछा करो कमांडों ने धीमी, सतर गदी और चारों नजर रत्ते हुए निशान का पीछा किया फिर जब रभीवार पांच एपरिल की सुबह होने वाली थी आगे के सदस्य सुबेदार संजीव कुमार, पैरा टुपर अमित कुमार और हवलदार छत्रपाल सेंग अंजाने में कंगनी पर चड़ गए, पहार की चोटी के किनारे एक जमा हुआ बरफ का टुखड़ा जो उनके एकट्टे वजन की वज़े से तूट कर नीचे गिर गया और वे तीनों खा की गिराई में गायब हो गए, पूरे 150 फूट नीचे गिरे सीधे एक जमे हुए बहारी नलहा के उपड़ और ठीक उसी जगह पर आगिरे जहां आतंक वादी चिपए थे बावजु दिसके कि नरुम बरफ ने उनकी गिरावट के जोर को कम किया बाद में किये गया एक्सरे से ये पता चला कि गिरने से उनकी शरीर की कई हड़ियां तूर गए हैरत आतंक वादी भी फाइदे मन स्थिती में थे क्योंकि वे पहार की आड़ में चिपए हुए थे जैसे ही कमांडो अपने आपको एक घटा करने की कोशिश करने लगे आतंक वादियों ने हमला किया आगामी लड़ाएं में आतंक वादियों में पहले फार्दा उठाकर तीनों कमांडो पर लगातार गोलियां चलाएं जो मुश्किल से बस छे फूट की दूरी पे थे इतने कम फासले पर एंकाउंटर कभी कभारी होते हैं जादा तर वो हमेशा दूरी से होते हैं हवलदार अमित कुमार ने पंदरा गोलियां खर जबकि सुबेदार संजीव और पेराटूपर चत्रपाल ने भी भारी गोली बारियों का सामना किया बावजु दिसके कि वो गिरावट में घायल और खुले मेदान में थे उन्होंने कैसे भी करके शहीद होने के पहले पांच में से दो आतंकवादियों को मार किराया इसी बीच हवलदार दविंदर सिंग और पेराटूपर बालकृष्ण अपने साथियों पर भारी गोली बारी देखते हुए अपनी जान के परवा के बिना धलां से नीचे उतर कर युद्ध में शामिल हुए साथ में वे तीन घुस्पेट आतंकवादियों में से दो को मार गिराने में काम्याब रहे पांचवा आतंकवादि जो वहां से भागा आठवे जाट सैने का शिकार बना बुरी तरह से जखमी दो सैनिकों को श्री नगर सैने अस्पताल में एयर लिफ्ट किया गया लेकिन अफसोस दोनों सी राज शहीद हो गये बागी तीन युद्ध स्थल पर ही शहीद हो चुके थे है मेरे वतन के लोगो जरा आख में भरलो पानी इस चौथे पैरा स्थ बटालियन में शामिल थे सुबेदार संजीव कुमार धहरा गाउं हटवार बिलासपुर जिला हिमाचल प्रदेश पैरा टुपर बालकृष्ण उइद गाउं कुलू घाटी हिमाचल प्रदेश पैरा टुपर चेतरपा सेंग, चाश्री गाउं, जुजुन जिला, रजस्तान, हवलदार दविंदर सेंग राना, रुद्र प्रयाक उत्राखंड और हवलदार अमित कुमार उत्राखंड एंकाउंटर का हर एक सेकेंड क्वार्ट कॉप्टर ड्रोन ने फिल्माया जिसका पूरा वीडियो फुटेज चौथे पेरा मुख्याले ने देखा, जिन्होंने गर्व महसूस किया कि उनके भादूर साथियों ने दस्ते की प्रतिष्ठा को बना रखा शही जवानों को भादूरी के लिए मरणो परान सम्मानित किया जाएगा और ऑपरेशन रंडोरी बेहक भविश्चमे किताबों के सुनहरे पन्नों में दर्ज होकर ने सैनिकों को प्रोचसाहित करेगा पाकिस्तानी सैनिक द्वारा सीमा पार से गोली बारी जनवरी से मार्च 2020 तक 1197 घटनाय रिकॉर्ड की गई है इस गोली बारी का मकसद देखिए कि भारती सेना का ध्यान हटा कर वे घुसपैटियों को लाइन अफ कंट्रोल से ढखे ले सिर्फ मार्च 2020 में 411 उलंखन देखे गए जो पिछले साल मार्च के 266 उलंखनों की तुलना में कुछ ज़ादा ही है इस घटना के तुरन बाद कुछ और घुसपैटियों ने हंदवाड़ा में 5 और सेनिकों की चान ली बिस्बो की शायरी सीमा पर है प्रहरी जगते गलते हिम्मे रेथ में तपते उन वीरों का कर्ज है हम पर सीमा से नहीं लोटे जो घर बिस्बो का उनको सलाम है देश की उची रखी शान है अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और पेच पर बने बेल आइकन को क्लेक जरूर कीजेगा ताकि आपको हमारे लेटिस्ट वीडियो की जानकारी आज सानी से मिल सके धन्यवाद